हाई इस इस मनिश शर्मा वेल्कुन वा यूट्यूब चानल स्टार्ट करते हैं निफ्टी और माइं निफ्टी अनलेस्स कल की सेशन के लिए एन विल्डिस्कॉस अस्टॉक्स असवेल सो निफ्टी का चार्ट आप मेरे स्क्रीन पर देख सकते हैं मैंने आपको लास्ट तीन चार्ट उड़ी में क्लेरी विउ बताया था 12,200, 12,300 ये टार्गेट पॉसिबल है निफ्टी में और अब जो रिश्टन्स लेवल आते हैं वो 12,350 और 12,400 के राउंड आता है जो की 52 वीक हाई के राउंड है 12,350, 12,400 ये एक इंपॉर्टन्ट लेवल होगा क्योंकि एक वन साइड रान अप हुआ है हो सकता है वहाँ पे एक स्मॉल रेश्टन्स ले और एक करेक्शन अमें देखने को मिले और उसके बाद वापस एक ब्रेकाउट देखने को मिले और फिर वेट करना चाहिए अगर 52 वीक ब्रेकाउट होता है तो वापस आप लॉंग को री एंट्री कर ले अगर आपको कोई अच्छा डिप मिलता है तो काफी अच्छा बाए रहेगा बट ओवराल जो ट्रेंड है वो अभी भी बुलिश ही है यहां से मुझे लगता है 12,400 तके लेवल से में देखने को मिल सकते है बैंक निफ्टी में 27,000, 27,200 यह लेवल्स हम लोग एक्सपेक कर सकते हैं क्योंकि काफी अच्छा मोमेंटम है और काफी स्ट्रॉंग यह बैंक निफ्टी एक इवनिंग श्टार पैटन बना है इसने और आप देख सकते हैं एक सिंपल ट्रेंड लाइन मेरे स्क्रीन पे 12,85, 12,90 तक के लेवल्स हमें देखने को मिल सकते हैं इसमें एक डिप मिल सकता है इंट्राटे ट्रेडर के लिए काफी अचा शॉट रहेगा एक्जाक्ली कौन से लेवल्स पे सेल करना है मैं आपको टेलग्राम चैनल में बता दूँगा लेकिन हम लोग इसको 12,85 तक के टागेट के लिए ट्रेड कर सकते हैं नेक्स्ट आग होगा एक्जाक्ली कौन से लेवल्स पे बाई करना है मैं आपको टेलग्राम चैनल लोग बता दूँगा और लास्ट आग होगा कोल इंडिया बाई कोल इंडिया अगर आप देखो एक काफी अच्छा ट्रेंड नाइन इसने ब्रेक किया और इसके उपर ही क्लोज हुआ है और आप देख सकते हो लास्ट दो कैंडल में काफी अच्छी बाईंग भी हमें देखने को भी लिए मुझे लगता यहां से 125, 130 तक के लेवल्स हमें इजीली देखने को मिल सकते हैं सो कोल इंडिया काफी अच्छा बाई रहेगे एग्जाक्ली कौनसे लेवल पर बाई करने में आपको टेलगराम चैनल लोग बता दूँगा लेकिन इसका स्ट्रक्चर काफी अच्छा लग रहा बाईंग के लिए 125 और 130 तक के टागेट के लिए आज के लिए वीडियो में इतना है अगर आपको वीडियो रानानसे अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक एंचे जरू करना थैंक्स लट फार वाचिंग दे वीडियो सी रू नेक्स्ट वीडियो